After long time Poco launcher के अंदर एक लेटेस्ट अपडेट आया है, जिसकी वजह से आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग नए चेंज देखने को मिलते हैं, जिसकी वजह से आप अपने फ़ोन के अंदर super folder को इनेबल कर सकते हो, प्लस में आप यहाँ पे ऐप वेल्ट का भी बेनिफिट ले सकते हो। लेकिन इसे यूज कैसे करना है, ये काम कैसे करेगा, कौन सा poco launcher का ये वर्जन है जो कि आपके फ़ोन में वर्किंग होने वाला है, वो सारी जानकारी इस वीडियो में आपको जो यहाँ पे मिलने वाली है। बस जरूरत है आपको इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करने की, ताकि आप इस नए poco launcher का बेनिफिट ले पाओ और साथ साथ अपने फ़ोन के अंदर Super Folder, विजेट्स वगैरह का भी बेनिफिट उठा सको। वीडियो अच्छा लगता है और ये वर्किंग रहता है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करना। अभी मैंने आपको एक वीडियो दिया है कि hyper OS finally global users के लिए आना चालू हो चुका है, जो कि हमारा पोको का एफ फाइव डिवाइस है। और यहाँ पे आपको जो पोको के लिए अलग कस्टमाइजेशन देखने को मिलते हैं, जिसमें आपको दिखाई देता है कि poco launcher के अंदर कुछ इंटरेस्टिंग से चेंज कर दिए गए हैं, जहाँ पे आपको ऐप वेल्ट, गूगल डिस्कवर के अलावा यहाँ पे क्लासिक और ऐप ड्रॉअर दोनों ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जो कि एक टाइम पहले सिर्फ और सिर्फ आपको ऐप ड्रॉअर देखने को मिलता था और इसके अलावा कुछ भी अदर देखने को नहीं मिलता था। बट अब यहाँ पे क्लासिक भी आ चुका है, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, अब क्लासिक मोड आ गया और ऐप ड्रॉअर खत्म हो गया। और इसके साथ साथ यहाँ पे आपको जो Super Folder और यहाँ पे बाकी ऐप वेल्ट भी देखने को यहाँ पे मिल जाता है, जो कि ये काफ़ी ज़्यादा इसे इंटरेस्टिंग सब बना देता है, जो कि काफ़ी टाइम से ये फीचर्स हमारा लॉक था, सिर्फ और सिर्फ Xiaomi और रेडमी में देखने को मिलता था। बट ये फाइनली अब आप है जो यूज कर पाओगे अपने miui 14 के किसी भी डिवाइस में, और मे भी ये miui 13 पे भी काम कर जाएगा। तो आप चेक करना, अगर आपके पास कोई ऐसा पोको का डिवाइस है जिसमें miui 13 रन करना है तो उस पर ये काम करता है या नहीं। तो आप देखो ये है मेरे पास miui 14 का पोको एफ फोर का डिवाइस, बट आप ये सेम लॉन्चर पोको का जो है किसी भी पोको के डिवाइस में ट्राई कर सकते हो, जिसकी वजह से आपको यहाँ पे फोल्डर का तो बेनिफिट मिलता ही मिलता है और यहाँ पे विजेट सपोर्ट भी आपको देखने को मिल जाएगा। यानी मैं आपको अक्सर विजेट सपोर्ट के वीडियो देते था ना, जो कि चाइना वाले पेड रहते थे, जिसे आप बैकअप को रीस्टोर करके यूज कर पाते थे, वो अब शायद इस लॉन्चर पे भी काम करेगा। मैं ट्राई करूँगा और आपके लिए वीडियो भी लेके आऊँगा। लेकिन रही बात कि ये poco launcher का वर्जन कौन सा है, तो आप देखो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है, जो कि हमारा four point three nine point one four point seven four five four, जिसमें काफ़ी ज़्यादा चेंज किया गया है। और ये सेम poco launcher वही है जो कि हमें हाइपर ओएस में देखने को मिला था। यानी आप हाइपर ओएस का जो poco launcher है वो अपने miui 14 पे भी डाल सकते हो, और सेम जो हाइपर ओएस में बेनिफिट मिलते हैं ना, वो सेम आपको miui 14 और miui 13 पे भी देखने को मिलेगा। आप देख सकते हो साइड बाई साइड, जहाँ पे मैंने इसमें क्लासिक को ऐप डाउनलोड कर दिया है, और यहाँ पे आप देखो दोनों में ये ऑप्शन आ चुके हैं जो कि काम कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे गूगल डिस्कवर सिर्फ ऑप्शन इसलिए है क्योंकि इसमें जो मैंने रोम डाल रखा है वो यूरोप का है और यूरोप में ऐप वेल्ट अवेलेबल नहीं था, लेकिन HyperOS में किया गया है, जिसकी वजह से यहाँ पे आपको एक छोटा सा चेंज दिखाई देगा। बट डोंट वरी, आपके अंदर ये वाला फीचर्स रहेगा जहाँ पे आप विजेट्स का बेनिफिट ले पाओगे। लेकिन ये फीचर्स आपके फ़ोन में नहीं है, सिर्फ सिर्फ गूगल डिस्कवर ऑन एंड ऑफ का है, तो आपका विजेट सपोर्ट नहीं रहेगा, ये थोड़ा सा ध्यान में रखना। उसके बाद आप देखो यहाँ पे स्वाइप अप का है, एनिमेशन का है, डबल टैप लॉक है, फील का है, यहाँ पे डोंट शो टेक्स्ट वगैरह है जिसमें आपको लिखा हुआ मिलता है एनीवेयर और ऑन विजेट। लेकिन यहाँ पे सिर्फ एनीवेयर और ऑफ का ऑप्शन है जो कि miui 14 में थोड़ा सा डिफरेंट आपको दिखाई देगा। बाकी यहाँ पे row and column same to same है। यहाँ पे सिस्टम नेविगेशन बार जेस्चर्स वगैरह आपको सिमिलर दिखाई देगा। अरेंज आइटम में वही ब्लर और साथ साथ शो मेमोरी वगैरह यहाँ पे सेम देखने को यहाँ पे मिलेंगे। बाकी अबाउट सेक्शन भी मैंने यहाँ पे जो सेम आपको जो दिखा रखा है अपडेट करके। तो इस तरीके से ये HyperOS का सिस्टम लॉन्चर जो कि हमारा poco launcher है वो आप यहाँ पे डाल सकते हो अपने miui 14 के अंदर। लेकिन रही बात कि आपके फ़ोन में मैं भी क्रैश कर रहा हूँ ओल्डर एंड्रॉयड वर्जन होने की वजह से, इसे अनइंस्टॉल कैसे करना है, सिंपल सिक्योरिटी पे जाना है और मैनेज ऐप पे जाना है, triple dot show all app करना है और poco launcher यहाँ पे आपको जो सर्च कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पे सर्च करूँगा poco launcher आ जाएगा और यहाँ से अनइंस्टॉल। अब आपका जो ओल्डर poco launcher है जिसमें ये सारे फीचर्स नहीं थे वो आपके फ़ोन में बाय डिफ़ॉल्ट एक्टिवेट हो जाएंगे और आपको ये जो सुपर फोल्डर का बेनिफिट मिल रहा था ना वो अब यहाँ पे गायब हो जाएगा। तो इस तरीके से आप है जो इसे अपडेट या फिर डिसेबल भी कर सकते हो। अब आप देखो यहाँ पे ये सारे ऑप्शन बाहर आ चुके हैं और यहाँ पे ओल्डर poco launcher का वर्जन भी आ चुका है और यहाँ पे जो ऐप ड्रॉअर है सिर्फ वही है, Classic mode भी यहाँ पे हट चुका है और ये जो सिस्टम नेविगेशन बार है जो कि बॉटम पे था अब ये बीच में जा चुका है। तो इसी तरीके से मैं poco launcher का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिसे आपको सिंपली डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद अपने Poco के डिवाइस के अंदर इसे अपडेट कर लेना है, क्योंकि ये official Android 14 13 supported poco launcher है जो कि स्पेशली HyperOS के लिए बनाया गया है। लेकिन इसका बेनिफिट आप अपने ओल्डर miui वर्जन पे भी जो ले सकते हो और ये मुझे रियल में काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है, क्योंकि इसकी वजह से कई सारे ऐसे चीज़ें जो कि miui 14 में कट कर दिए गए थे हमारे Poco डिवाइसेज के लिए वो यहाँ पे अनलॉक हो जाते हैं। और ये जो HyperOS है इसका मैंने पूरा A to Z features explain कर दिया है, आपने नहीं देखा तो चेक कर लेना, क्योंकि काफ़ी कुछ चीज़ें यहाँ पे जो ऐड करी गई है। और अभी नेक्स्ट वीडियो जल्दी आपको मिलने वाला है यहाँ पे जो कि हमारा miui 14 Poco और साथ साथ HyperOS Poco के बीच का कंपैरिजन कि साइड बाय साइड दोनों में क्या कुछ डिफरेंस देखने को मिलता है। तो वेट जरूर कर लेना और नए हैं तो Subscribe भी कर लेना। और Download Link वगैरह आपको टेलीग्राम और मेरे साइट वगैरह पे और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चेक करें, अपडेट करें और काम करता है तो प्लीज़ लाइक जरूर करना और अपना ओपिनियन भी शेयर करना। और हाँ, एनिमेशंस वगैरह तो कुछ खास अनलॉक नहीं हुए हैं, जैसे पहले थे सेम वैसे ही आपको देखने को मिलते हैं, जिसमें कोई बड़ा चेंज नहीं आया। लेकिन जो फीचर्स आया है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है और लंबे टाइम के बाद हमें देखने को मिला है। यहाँ पे एक और आपको छोटा सा चेंज देखने को मिलता है कि जब भी आप किसी भी एप्लीकेशन के ऊपर लॉन्ग प्रेस करते हो तो यहाँ पे जो पॉपअप आपको देखने को मिलते हैं ना वो अब अलग अलग हो गए हैं, जो कि पहले सिमिलर आते थे। जैसे कि आप देखो यहाँ पे स्कैन और ऐप इन्फो के बीच में गैप आ चुका है। सेम यहाँ पे अगर मैं टैप करूँ तो यहाँ पे भी आपको देखो तीन टैब देखने को मिल रहे हैं जो कि पहले साथ में मर्ज हुआ करते थे। तो ये भी एक नया चेंज आपको दिखाई देगा इस नए poco launcher के साथ।